Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, इस वीडियो के दो advanced english structures की मदद से हम कुछ ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना और बनाना सीखने वाले हैं, जैसे कि हम बारी-बारी से रात का खाना बनाते हैं, बच्चे बारी-बारी से पोएम सुनाएंगे, चुपचाप ये रख लो, चुपचाप क्यों बैठे हो। तो चलिए शुरू करते हैं पहले वाले स्ट्रक्चर से, जो कि है बारी बारी से का। इसको इंग्लिश में बोलने के लिए टेक टर्न्स का यूज़ होता है। इसको बेटर तरीके से समझने के लिए आप सबसे पहले इसका रूल देखिए, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, इसके बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद टेक टर्न्स आता है, इसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है और लास्ट में अदर वर्ड्स आते हैं अगर सेंटेंस में कुछ बच जाते हैं तो। यहाँ पर ये जो टेक है ये मेन वर्ब की तरह यूज़ होता है, जो कि सेंटेंस के सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहता है, जैसे कि टेक्स, टुक, टेकन, टेकिंग। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग बिल्कुल क्लियर हो जाए। हम बारी-बारी से रात का खाना बनाते हैं। We take turns cooking dinner. We take turns cooking dinner. यहाँ पर देखिए ये प्रेजेंट सिंपल यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, इसलिए सबसे पहले आया है सब्जेक्ट, जो कि है यहाँ पर we. Helping verb नहीं आई है क्योंकि प्रेजेंट सिंपल टेंस है, डायरेक्टली मेन वर्ब आ गई है टेक। इसके बाद आया है टर्न्स, इसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आई है जो कि यहाँ पर है कुकिंग, और लास्ट में आया है डिनर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, बच्चे बारी-बारी से पोएम सुनाएंगे। Children will take turns reciting the poem. Children will take turns reciting the poem. मैं और मेरी सहेली बारी-बारी से झूला झूल रहे हैं। My friend and I are taking turns swinging. My friend and I are taking turns swinging. दोनों चौकीदार बारी-बारी से पहरा देते हैं। Both the watchmen take turns guarding. Both the watchmen take turns guarding. उन दोनों ने बारी-बारी से गेम्स खेले। They both took turns playing games. They both took turns playing games. So guys, ये था आज का पहले वाला स्ट्रक्चर, जो कि I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अब देखिए आज का सेकंड वाला स्ट्रक्चर, जो कि है चुपचाप का। इसको इंग्लिश में बोलने के लिए क्वाइटली का यूज़ किया जाता है। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है हमारा मेन सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और इसके बाद आता है क्वाइटली। एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग बेटर तरीके से समझ में आए।
चुपचाप अपना काम करो। Do your work quietly. Do your work quietly. यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो हमारा मेन सेंटेंस है, अपना काम करो, इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन आ गई है do your work और इसके बाद आया है क्वाइटली, जिसका मतलब होता है चुपचाप। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, चुपचाप ये ले लो। Take this quietly. Take this quietly. चुपचाप क्यों बैठे हो? Why are you sitting quietly? Why are you sitting quietly? चुपचाप उसकी बात मान लो। Obey him quietly. Obey him quietly. चुपचाप मेरे साथ चलो। Come with me quietly. Come with me quietly. चुपचाप उसका तमाशा देखो। Watch her drama quietly. Watch her drama quietly. So guys, ये थे आज के दो advanced english structures जो कि आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। तो अब ये जो दो सेंटेंसेस आपकी स्क्रीन पर है ये आपका होमवर्क है। इनको आप ट्रांसलेट कीजिए और कमेंट करके मुझे इनका आंसर ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।